नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। So in very very important development, कई सारी जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, for example European Union, Canada, UK, Japan, इन्होंने India को ब्लेम किया है, India को टारगेट किया है WTO पे for having the high quality standards, high quality norms. In countries का ये कहना है कि क्योंकि India के द्वारा जो क्वालिटी standards हैं बहुत ही ज़्यादा हाई रखे गए हैं, तो इन देशों से आने वाले जो व्यापारी हैं वो अपने सामान को India में एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से उन देशों के व्यापारियों को नुकसान हो रहा है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली खबर जो है ये कल ही टाइम्स ऑफ India में सामने आई है। WTO concerned with domestic quality controls, मतलब कि India के द्वारा जो डोमेस्टिक लेवल पे क्वालिटी कंट्रोल्स लगाए गए हैं उसको लेकर WTO concerned है, और इसीलिए India के जो क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर्स हैं उनको फ्लैग किया गया था by various countries including Canada, Japan, UK and EU. तो इन्हीं के बारे में बात करेंगे, इन्हीं डोमेस्टिक क्वालिटी कंट्रोल्स के बारे में बात करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि India का इस चीज़ को लेकर क्या रिस्पॉन्स आया है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूँगा 2023 के विद्यार्थियों के लिए जो लोग इस साल की यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में अपीयर कर रहे हैं, दोस्तों आपके लिए current affairs Crash Course हम लोग लेकर आ चुके हैं, जिसमें पिछले एक साल के सभी current affairs और उसके साथ जुड़ा हुआ पूरा का पूरा स्टैटिक कंटेंट अवेलेबल करवाया जाता है। और इस कोर्स पे चल रही है एक सेल, जिसमें कि अगर आप एनरोल करते हैं तो आपको ये वाला कोर्स मिलेगा मात्र नौ सौ नौ रुपये में, जिसका जो फाइनल प्राइस आपको ये तभी मिलेगा अगर आप मेरा Coupon Code Anirudh यूज़ करते हैं। इसमें एनरोल करने के लिए लिंक आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दिया गया है। ऑल्सो Testbook पास पे भी काफ़ी अच्छी सेल चल रही है, एक साल का Testbook पास आपको मिल रहा है मात्र रुपीज़ टू सिक्सटी नाइन में अगर आप लोग मेरा Coupon Code Anirudh pass use करते हैं। ऑल राइट, तो सबसे पहले देखते हैं कि India किन किन चीज़ों के लिए क्वालिटी नॉर्म्स को लेकर आया है। तो कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसमें कि टॉयज भी आते हैं, मशीनरीज भी आती हैं, सेफ्टी इक्विपमेंट्स भी आती हैं, प्रेशर कुकर्स, एसीज, केमिकल्स, कई सारी ऐसी चीजें हैं जिसके लिए India ने नई क्वालिटी नॉर्म्स को इशू किया था। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो डीपीआईआईटी, जो कि ministry of commerce and industry के तहत आने वाला एक विभाग है, उन्होंने ये भी कहा है कि हम लोग आने वाले टाइम में 50 और क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर्स को इशू करने वाले हैं, जो कि इन्होंने अनाउंस किया है कि इस फाइनेंशियल ईयर जो तेईस चौबीस का फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, इसकी दूसरी तिमाही तक ये लोग ये वाले क्वालिटी कंट्रोल ऑर्डर्स को भी ले आएंगे। इनफैक्ट आप देख पाएंगे जनवरी तीन दो हज़ार तेईस की भी यहाँ पे खबर है, DPIIT considers the quality control norms for air coolers, bicycles and more items. Clearly India ज्यादा से ज्यादा आइटम्स के ऊपर नई नई क्वालिटी कंट्रोल नॉर्म्स को लाने की कोशिश कर रही है। इनफैक्ट दिसंबर दो हज़ार बाईस में भी अगर आप देखेंगे तो डीपीआईआईटी ने तब भी कहा था कि हम लोग लाइटर्स हुए, स्पोर्ट्स गुड्स हुए, पोर्टेबल वाटर बॉटल्स हुई, इंसुलेटेड फ्लास्क हुए, resin treated compressed wood laminates, wooden furniture, अलग अलग चीज़ों के ऊपर क्वालिटी कंट्रोल नॉर्म्स को लाने की बातचीत कर रही है। India बेसिकली इतने सारे क्वालिटी कंट्रोल नॉर्म्स इसलिए ला रही है for two reasons. Number one reason तो ये है कि हम लोग बेसिकली चाइना से आने वाली जो सब स्टैंडर्ड आइटम्स हैं उसके इंपोर्ट पे रोकथाम लगाना चाहते हैं, and at the same time India ये भी चाहता है कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को पुश करें सो that वो जो नए क्वालिटी नॉर्म्स हैं उसके अकॉर्डिंग मैन्युफैक्चरिंग कर सकें। केवल यही नहीं बल्कि टॉयज के लिए भी जनवरी 2021 में काफ़ी बड़े लेवल पे क्वालिटी नॉर्म्स को इशू किया था। आप यहाँ पे देख पाएंगे 2021 जनवरी की खबर है, आज से दो साल पहले India मेड it mandatory कि जितने भी टॉयज होंगे उनको BIS के द्वारा जो ISI mark issue होता है वो टॉयज के ऊपर लगा होना ज़रूरी है। आप यहाँ पर देख पाएंगे इसका बल्कि रिव्यू भी हुआ था। BIS publishes 10 Indian standards on safety aspects of toys, जो कि physical safety, chemical safety, flammability वगैरह वगैरह इन सब चीज़ों के साथ इसका संबंध था। इनफैक्ट India इतना ज़्यादा इस चीज़ को लेके सीरियसली फॉलो कर रहा था कि 160 से भी ज़्यादा चाइनीज़ कंपनीज थी जो कि India में खिलौने बेचने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गवर्नमेंट ने कहा कि उनको हमने क्वालिटी कंट्रोल सर्टिफिकेट्स इशू नहीं किए हैं because वो हमारे द्वारा जो बनाए गए क्वालिटी नॉर्म्स हैं, जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो प्रमाण हैं, उनको पूरा नहीं करते हैं। और सिमिलरली India ने इनफैक्ट ये भी कहा कि ये सेम स्टैंडर्ड्स हम लोग India की इंडस्ट्रीज के ऊपर भी लगाते हैं, फिर भले कोई बाहर की कंपनी हो, फिर भले कोई इंडियन कंपनी हो। आप देखेंगे BIS conducts raids on stores in Gujarat, Maharashtra, जो कि नॉन ISI marked toys की सेलिंग कर रहे थे और इसमें इन्होंने काफी बड़ा ऑपरेशन भी होल्ड किया था। यही वाली जो नॉर्म्स हैं, इन्हीं नॉर्म्स को लेकर मुद्दा उठाया गया है WTO में। कहा गया है Canada, UK, Japan, EU के द्वारा कि India के नॉर्म्स इतने ज़्यादा कड़े हैं कि हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो India में सामान को एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। आप देख सकते हैं इन्होंने कहा the quality control orders from Bureau of Indian Standards for a cross spectrum of products, steel से लेके फैब्रिक्स तक, टॉयज से लेके रेफ्रिजरेटिंग अप्लायंसेस तक, ये जो है इतने सारे स्टैंडर्ड्स आपने लगा दिए हैं जिसकी वजह से हमें नुकसान हो रहा है। ये चारों की चारों जो कंट्रीज हैं इन्होंने India के ऊपर दो तरह के आरोप लगाए हैं। नंबर वन, इन्होंने कहा है कि पहली बात तो India एक प्रोटेक्शनिस्ट ओरिएंटेशन को फॉलो कर रही है, जो कि जो WTO का agreement on technical barriers to trade है उसके साथ कंप्लायंट नहीं है, उसके खिलाफ जाता है। दूसरी चीज इन्होंने ये कहा कि जब इन्हीं चीजों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड्स अवेलेबल हैं तो India एडिशनल डोमेस्टिक standards किस वजह से ला रहा है। They question the argument that there was no need to have domestic standards जब global standards already in place रखे गए हैं। और इसीलिए इन्होंने कहा कि कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि इवन कॉफी हुआ for instance, there were multiple standards, जबकि उसके लिए भी इंटरनेशनल नॉर्म्स ऑलरेडी प्लेस में रखे गए हैं। ये सब सुनने के बाद India ने जवाब में ये कहा कि देखिए WTO के स्टैंडर्ड्स अपनी जगह है, लेकिन हम अपने स्टैंडर्ड्स को इसीलिए रखते हैं because बहुत सारी कंट्री से सब स्टैंडर्ड गुड्स थे जो कि india में भेजे जा रहे थे, जिनकी डंपिंग india में करी जा रही थी, और इसीलिए हम लोग अपने अलग से स्टैंडर्ड्स को रखते हैं। इनफैक्ट इन्होंने कहा कि WTO इस चीज़ को मना नहीं करता कि आप लोग अपने खुद के स्टैंडर्ड्स रख सकते हैं। हाँ, जिस कंट्री के पास नहीं है वो ऑब्वियसली इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करे, लेकिन अगर कोई कंट्री खुद से बनाना चाहती है तो वो ये वाला काम कर सकती है। इनफैक्ट india ने अपने डिफेंस में ये भी कहा कि कई सारे लोकल प्लेयर्स ने भी हमसे रिलैक्सेशन की मांग करी थी स्टैंडर्ड्स के नाम पे, लेकिन गवर्नमेंट ने उनकी रिक्वेस्ट को भी रिजेक्ट कर दिया है। क्लियरली india इस चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली जो है वो डटी हुई है। और ये सेम प्रॉब्लम, ये केवल इस बार की प्रॉब्लम नहीं है, नवंबर 12 2022 की आप खबर देखेंगे तब भी ये सेम मुद्दा सामने आया था। Canada यूएस से that quality control orders in India are difficult to implement by the exporting countries. इन्होंने उस टाइम पर भी सेम मुद्दे को उठाया था और india ने तब भी यही कहा था कि आप बार बार इस मुद्दे को WTO पे उठाते रहते हैं, ये कहते रहते हैं कि india एक ट्रेड रिस्ट्रिक्टिव मेजर फॉलो कर रहा है, बट india ने कहा एक चीज़ बताइए, अमेरिका भी करता है, चाइना भी करता है, तब तो आप कुछ नहीं कहते, लेकिन अगर हम कर रहे हैं तो आपको दिक्कत होती है। और india ने साथ में ये भी कहा कि देखिए we need to push for better standards to be part of the supply chain. अगर हम लोग अपने स्टैंडर्ड्स को बढ़ाएंगे नहीं तो फिर हम लोग बड़े सप्लाई चेन का हिस्सा कैसे बनेंगे। इनफैक्ट इस चीज़ का एक और उदाहरण भी यहाँ पे दिया गया था। एक एक्सपर्ट हैं अजय श्रीवास्तव, जो कि जीटीआरआई के को फाउंडर हैं, ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशिएटिव के। इन्होंने कहा कि चाइना ऑलमोस्ट सेम चीज़ करता है। इन्होंने उदाहरण के तौर पे कहा कि India nearly 90% of bulk drugs को चाइना से इंपोर्ट करता है और उनका इंपोर्ट बड़े आसान तरीके से हम लोग यहाँ पे हैंडल करते हैं through a simple registration system. After registration there is no rule for checking of each consignment. लेकिन चाइना में ऐसा नहीं है। पहले तो रजिस्ट्रेशन करने में ही 1 से 3 साल लग जाते हैं, उसके बाद testing takes place again at the time of imports. तो पहले रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, फिर इंपोर्ट्स के टाइम पे दोबारा टेस्टिंग होती है, और अगर किसी एक बैच में भी अगर इशू मिल जाए तो चाइना पूरा का पूरा रजिस्ट्रेशन ही कैंसिल कर देती है। तो चाइना में अगर कोई सामान भेजना है india वालों को तो बड़ी दिक्कत आती है, लेकिन india में वो दिक्कतें भी नहीं है। फिर किस वजह से ये सारी की सारी कंट्रीज india के ऊपर ये वाला आरोप लगा रही हैं? ये सेम मुद्दा पहले भी india के द्वारा उठाया गया था और तब भी india का स्टैंड यही था कि हम लोग हमारे जो स्टैंडर्ड्स हैं उसको रखने ही वाले हैं, फिर भले आपको जो भी बोलना है आप बोल सकते हैं। आपकी क्या राय है डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में कि क्या india को अपने अलग से डोमेस्टिक स्टैंडर्ड्स रखने चाहिए apart from the international standards या फिर नहीं। जाने से पहले एक बार फिर से बताना चाहूँगा दोस्तों, ये कोर्स में आप अभी भी एनरोल कर सकते हैं। यूपीएससी के प्रीलिम्स एग्जाम में 50 डेज बाकी हैं, बड़ी ईजिली आप अपने सारे current affairs को पूरा कर सकते हैं। एनरोल करने के लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है एंड कूपन कोड यूज करना ना भूलिए Anirudh. Thank you so much for listening, stay tuned and stay.